हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, आप पेंशनर हैं, सर्विस पेंशनर हो, चाहे फैमिली पेंशनर हो, या आप कोई भी पेंशन ड्रॉ कर रहे हो, देखिए आप अपनी पेंशन चेक करें कि आपको जो बनती है जायज़ पेंशन वो आपको मिल रही है या नहीं मिल रही है। जब भी कोई पे कमीशन, पे रिवीजन आए या जब भी कोई नया सर्कुलर आए तो उसको ध्यान से देखें कि क्या ये आपके लिए एप्लीकेबल है, क्या आपको इसके आधार पर पेंशन जो है मिलनी शुरू हो गई है या नहीं मिल रही है। ये सारी चीज़ें जो हैं छोटी-छोटी हैं लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। देखिए, आपको सर्कुलर 555 यानी OROP 1, उसके बाद में सर्कुलर 570 यानी 7 CPC, उसके बाद में सर्कुलर 568, 566, 6666, ऐसे बहुत से सर्कुलर्स मिले होंगे। तो देखिए, आपको पता करना है कि आपको उनका एरियर मिला है या नहीं मिला है। देखिए, OROP 1 का एरियर आपको 4 किस्तों में मिला होगा तो आपको पता चल जाएगा कि आपको एरियर मिला है। OROP की बात करें अगर हम 2 की, तो अभी लेटेस्ट है और अभी सभी इतने अवेयर हैं, इतनी ज़्यादा कह सकते हैं कि जागरूकता फैलाई जा रही है कि अपनी पेंशनर्स के बारे में मैक्सिमम लोग जो हैं जागरूक हैं, फिर भी कुछ लोग बच जाते हैं। अब बात करते हैं सर्कुलर 570 की। देखिए, आपको सेवन्थ CPC का एरियर मिला होगा, आपकी जो पासबुक है उसमें 2017 के स्टार्टिंग में ही आपको ये मिल जाएगा और वहाँ पर लिखा होगा सेवन CPC arrear, तो आप अपनी पासबुक चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं 568। देखिए, बहुत से पेंशनर्स अभी भी ऐसे मिल रहे हैं जिनको 568 का एरियर नहीं मिला है, तो देखिए उनके लिए कंप्लेंट डालना है, CP ग्राम पर ग्रीवेंसेस डालना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी है। लेकिन आज जो मैं आपके सामने वीडियो लेके आया हूँ उसमें हम बात करेंगे जिसमें एक फैमिली पेंशनर हैं, उनको 8 लाख का चूना लग गया। वो कैसे लगा? क्योंकि उनको देखिए बहुत पुराने समय से जो है गलत पेंशन मिलती आ रही थी और उनको पता भी नहीं था। उन्होंने मेरी एक वीडियो देखी, उसके बाद उन्होंने मुझसे संपर्क किया, उन्होंने बताया कि देखिए हमें इतना पेंशन मिल रहा है तो क्या ये सही है या गलत है, अगर गलत है तो हम क्या कर सकते हैं। तो देखिए मैं उनकी पूरी बातें सुनी, उनके पूरे PPOs जानकारी मैंने ली और फिर मैंने उनका पूरा डाटा तैयार किया और कंप्लेंट डलवाई। जो कंप्लेंट का रिप्लाई आया है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये चीज़ें जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आप जब भी कोई वीडियो देखते हैं तो देखिए आपको समझना है, सोचना है, स्टेप बाय स्टेप एंड तक देखना है, उसके बाद ही आपको उसके बारे में पता चल पाएगा। चलिए शुरुआत करते हैं अपने आज के वीडियो की। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। देखिए, उनका मैसेज आता है कि मेरे पापा ने 28 साल सर्विस की, सूबेदार रैंक से 1999 में रिटायर हुए। After retirement honorary subedar major rank भी मिला। मार्च 2018 में पापा की डेथ हुई, तब से ही मम्मी को 9000 बेसिक पेंशन मिल रही है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं 9000 बेसिक पेंशन जो है यहाँ पर उनको बताई गई। तो 9000 प्लस 3420, उस टाइम 42% डीए था, तो देखिए बारह हज़ार चार सौ बीस रुपये उनको जो है मिल रहे थे। मार्च 2023 की ये बात है। तो मैंने देखिए उनका पूरा डाटा निकाला और पूरा डाटा जब मैंने निकाला तो मेरे हिसाब से देखिए जून 2023 तक जो उनका एरियर बन रहा था वो बन रहा था सात लाख इकहत्तर हज़ार रुपये, यानी देखिए लगभग आठ लाख के आसपास। ये मैं बात कर रहा हूँ जून 2023 की, तब से लेके अब तक देखिए छः महीने हो चुके हैं। उनको मिलना जो चाहिए था वो मिलना चाहिए था, इंक्लूडिंग अगर डी ए डी आर की बात करें उस समय पे छब्बीस हज़ार आठ सौ बासठ रुपये। मिल कितना रहा था? बारह हज़ार सात सौ बीस, यानी देखिए टोटल टोटल डबल आधे से भी कम उनको पेंशन मिल रहा था। अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, यानी देखिए पाँच साल का आपको एरियर इनको मिलना था। तो देखिए पूरी की पूरी के लिए मैंने इनको सीपी ग्राम पे कंप्लेंट डलाया। जब इन्होंने सीपी ग्राम पर कंप्लेंट डाला तो इनके पास देखिए रिप्लाई क्या आता है। इनके पास रिप्लाई आता है कि देखिए ये पेंशनर है, क्वालिफाइंग सर्विस 28 साल है, ये इनका पीपीओ है, अकाउंट नंबर है, सारी चीज़ें वो इनको भी भेजते हैं और जो सीपीपीसी है उनको भी भेजते हैं पीएनबी को। तो उनको बताया गया देखिए 5 मार्च 2018 से लेके उनतीस सात दो हज़ार बीस तक इनको जो पेंशन थी एनहेंस रेट की बढ़ी हुई मिलनी चाहिए थी वो थी इकतीस हज़ार पाँच सौ उनतीस रुपये। देखिए मिल कितनी रही है? नौ हज़ार। मिलनी कितनी चाहिए थी? इकतीस हज़ार पाँच सौ उनतीस रुपये। और यहाँ पर उन्होंने बताया एज पर सर्कुलर 555 और उसके बाद में 570 इकतीस दस दो हज़ार सोलह से। तो देखिए ये जो सर्कुलर है ये सर्कुलर्स की डेट्स हैं, यानी उनको जो पेंशन मिलनी चाहिए थी वो इतनी पेंशन मिलनी चाहिए थी, लेकिन मिल रही है उनको केवल नौ हज़ार रुपये, यानी कितना बड़ा इनका लॉस है। और उसके बाद में अगर बात करें उसके बाद में तीस सात दो हज़ार बीस से और उसके बाद में जो भी होगा ऑर्डिनरी रेट फैमिली पेंशन मिलेगी और वो भी होगी अट्ठारह हज़ार नौ सौ अट्ठारह रुपये। मिल कितनी रही है? नौ हज़ार रुपये। आप देखिए लगभग आधी यहाँ और लगभग चार गुनी वहाँ पे पेंशन मिलनी थी, तो इनका कितना बड़ा नुकसान हो जाता है। देखिए यहाँ पर इनके पास रिकॉर्ड से भी आता है कि आपको अगर बेसिक पेंशन बात करें seven three six one per month plus D A applicable एक जुलाई दो हज़ार चौदह से एज पूरा एज पर जो यहाँ पर लिखा है इन्होंने P C D A Prayagraj circular five five five, उसके बाद में अट्ठारह हज़ार नौ सौ सत्रह इकतीस अक्टूबर 2016 का सर्कुलर है, क्योंकि यहाँ पर इसमें seven three six one multiply by two point five seven और उसके बाद में देखिए O R O P two की बात करें तो यहाँ पर जो बढ़ के हुआ वो बढ़ने की बजाय देखो कम हुआ है, सत्रह हज़ार आठ सौ बीस हुआ है। लेकिन बात यह है कि ये जो है कम नहीं हो सकती है, तो पूरा का पूरा जो है अट्ठारह हज़ार नौ सौ सत्रह के हिसाब से उनका पूरा पेंशन बनता है। तो देखिए इसी आधार पर मैंने इनका पूरा का पूरा कैलकुलेशन किया और ये देखिए सात लाख इकहत्तर हज़ार रुपये के आसपास आया था। आप इसमें देखिए अगर हम बात करें तो छः महीने का अगर और भी जोड़ देंगे तो आप इसमें लगा सकते हैं कि लगभग साढ़े आठ लाख के आसपास का इनका एरियर बन चुका है। हालांकि देखिए ये इनके अकाउंट में अभी तक नहीं आया है, बट इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब आप संपर्क में आएंगे, आप चीज़ों को समझेंगे, आप उन चीज़ों को अपने पर देखेंगे कि मेरे पास क्या पीपीओ है, क्या जानकारी है उसमें, उसके बाद ही हम भी कुछ आपको सलाह दे पाएंगे और उसके बाद जो आपका नुकसान हो रहा है वो नहीं हो पाएगा और आपको उसका पैसे का इकट्ठा एरियर भी मिल जाएगा। तो देखिए आप सर्कुलर जो भी सर्कुलर्स आते हैं, स्पेशली अभी हम बात करें तो चार सर्कुलर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, five five five, six six six, five seventy और फाइव सिक्सटी एट। अभी हालांकि देखिए हम बात करें और भी बहुत सारे सर्कुलर्स हैं जिनके बारे में डिस्कस किया जाना बाकी है अभी भी, लेकिन इंपॉर्टेंट यहाँ पर यही है कि देखिए आप अपने जो रिविजन्स हैं, सर्कुलर कोई भी आता है उसकी टेबल्स देखें, आपकी रैंक क्वालिफाइंग सर्विस क्या है, आपको कितनी पेंशन मिलनी चाहिए, कितना आपका एरियर बनता है, ये सारी चीज़ें आप जो है इत्मीनान से चेक करें। कोई भी समस्या आती है आप कमेंट करें, मेरे टेलीग्राम चैनल Nainschool पर जाके वहाँ पर मुझे मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको जो पर्सनल गाइडेंस है वो भी प्रोवाइड कराऊंगा, ताकि आपकी जो छोटी-छोटी गलतियाँ हैं, छोटी-छोटी जो मिस्टेक्स हैं उनको भी सुधारा जा सके। तो ये थी आज की बड़ी खबर। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।